हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हिंदी के प्रसिद्ध साहित्यकार श्री आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता श्री चंद्रबली शुक्ल मिर्जापुर में कानूनगो थे। इन्होंने दसवीं की परीक्षा मिशन स्कूल से उत्तीर्ण की। गणित में कमजोर होने के कारण ये आगे पढ़ नहीं सके। अध्यापन कार्य करते हुए इन्होंने अनेक कहानियाँ, कविताएं, निबंध व नाटक आदि की रचना की। इन्होंने 19 वर्षों तक काशी नागरी प्रचारिणी पत्रिका का संपादन भी किया। ये हृदय से कवि, मस्तिष्क से आलोचक और जीवन से अध्यापक थे। साहित्य में इनका बहुत बड़ा स्थान है। इनकी विलक्षण प्रतिभा के कारण ही इनके समकालीन हिंदी गद्य काल को शुक्ल युग कहा जाता है। सन 1941 ईस्वी में इनका स्वर्गवास हो गया। अब बढ़ते हैं रचनाएं की तरफ। निबंध है इनके चिंतामणि, विचारवीथी, संपादन है काशी नागरी प्रचारिणी, इतिहास, हिंदी साहित्य का इतिहास। इन्होंने इतनी रचनाएं की हैं, आपको सिर्फ दो रचनाएं और जीवन परिचय लिखना है। ऐसी वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.